हेलो पीपल, वेलकम बाक टो आर चानल चटोरे बनी तो आज हम बना रहे हैं चीज बॉल्स सो लेट्स गेट स्टार्ड़िट तो सबसे पहले मैं यहां चार उबले हुए आलू को कद्दू कस कर लूगी अब मैंने यहां इसमें बारी कटे हुई शिमला मिर्च आट की है बारी कटे हुई प्याज आट की है और कुछ स्वीट कॉन्स आट की हैं मैंने यहां बॉल स्वीट कॉन्स को हलका सा मिक्से में घुमा लिया था अब मसालों में मैंने यहाँ 1-4 टीस्पून काली मिर्च आड़ की है 3-4 टीस्पून नमक आड़ किया है थोड़े से चिली फ्लेक्स आड़ किये है और थोड़ा सा ओरिगेन भी डाला है आप चाहें तो इसमें 1-2 कली लसन की भी डाल सकते हैं अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे देखी अभी अच्छे से मिक्स हो गया है लेकिन अभी यह थोड़ा स्टिकी है तो इसके लिए हम इसमें 2 चमच कॉन फ्लार आड़ करेंगे और उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अगर आपको ये इसके बात भी स्टिकी लगे तो आप एक समच कॉन फ्लार और आट कर सकते हैं तो चलिए अब चीज बॉल्स बनाना शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम थोड़ा सा मिश्टर ले लेंगे और हातों की साहिता से उसको राउंड शेप देंगे फिर उंडली की साहिता से बीच में थोड़ा सा स्पेस बनाएंगे और उसमें चीज फिल कर देंगे मैं यहाँ मौजरेला डाइस चीज यूज़ कर रहे हूँ आप कोई भी चीज यूज़ कर सकते हैं जो आपके पास एविलेबिल है और फिर कोनों से उठाते हुए चीज को कवर कर देंगे और राउंड शेप देंगे अगर यह आपके हाथों में चिपक रहा है तो आप हाथों को हलका सा खीला कर लीजिए उससे ये आपके हाथों में चिपकेगा भी नहीं और आप असानी से इसकी बॉल्स बना पाएंगे अब चीज बॉल्स को ब्रेट क्रॉम्स में कोट करेंगे ये ब्रेट क्रॉम्स भी मैंने घर में ही बनाए हैं पस white bread के टुकडे करकर mixi में घुमा दो, आपके bread crumbs घर में ही त्यार हो जाएंगे cheese balls को bread crumbs में coat करने के बाद हलकी हाथों से प्रेस कर देंगे ताकि bread crumbs cheese balls पर अच्छी से चिपक जाएं मैंने ऐसे ही सारे cheese balls त्यार कर लिए हैं तो चलिए अब है बारी cheese balls को fry करने की जब oil medium hot हो जाएगा तो हम इसमें cheese balls डाल देंगे और तब तक फ्राइ करेंगे जब तक की cheese balls golden round नहीं हो जाते देखे हमारे cheese balls बनके एकदम त्यार है अब हम इनको निकाल लेते हैं अगर आपके पास air fryer available है तो आप इन cheese balls को air fryer में भी बना सकते हैं उसमें भी इतनी यम्मी और क्रिस्पी बनेंगे यह बहुत ही क्विक एंड इजी रेसिपी है देखिए कितना अच्छा चीज बुलाया है अगर आपको हमारी cheese balls की रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना कॉमेंट करना और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेर करना मत भूलना और ऐसी ही अमेजिंग रेसिपीज के लिए चैनल को सब्सक्राइब सरूर करना और हां डोंट सब्सक्राइब आइकन थैंक यू